इस वीडियो में आप सभी को इंटर्मीडर्ट आपका जो प्रोज है क्लास्ट वेल्थ प्रोज का लाश्ट चेप्टर दा हेरिटेज आफ इंडिया चेप्टर के सौर्ट एंसर टाइप क्वेस्चन थर्टी वर्ड वाले क्वेस्चन जो भी होते हैं जो बोड एक्जाम में पूछे जाते हैं इस वीडियो में कवर करने वाला आपको बताने वाला होते हैं चली वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब हैं तो कर जलू करिए और दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेर करिए तो चली वीडियो को सुरू करते हैं तो first question हमारा important question है इस chapter से what did राजा राम मोहन राय एवं और विवेकानन्द एड़ोकेट तो राजा राम मोहन राय एवं विवेकानन जी ने किसकी वकालत की इस chapter को आपने पढ़ा होगा तो आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे कि उन्हों ने किसकी वकालत की थी तो इस कैनसरों का राजा राम मोहन राय एविवेकानन एड़ोकेटेड सोचल रिफोर्म उन्होंने सोचल रिफॉर्म की वकालत की थी विवेकानन ज रिकाड़ेड सोचल सरविस as the highest form of service जो विवेका नंजी हैं वो सोसल सर्विस समाजिक कारे कर दे थे जो कि कौन सा सर्विस है उच्छ स्रेडी का कारे है हाइस्ट फार्म आफ सर्विस तो राजा राम मोहन राय एंड विवेका नंजी ने किसकी वकालत की थी उन्होंने सोसल रिफॉर्म की वकालत की थी और जो विवेका नंजी है उन्होंने सामाजिक कारे किये जो की सबसे महतपुर कारे है उसके बाद अगला question हमारा है उसके बाद अगला इसमें question है वानों का Did Ghandi जी believe in the fundamental of the Indian culture? What is the contribution of Ghandi जी to Hindu culture? क्या Ghandi जी प्राचिन भार्तिक संस्कृती की मौलिकता में विश्वास करते थे Hindu संस्कृती में Ghandi जी का क्या योगदान था? या फिर इस question को वैसे पुछा जाथता What was Mahatma Ghandi attitude toward Indian culture? तो Mahatma Ghandi के भारती संस्कृत के पती क्या भाव है? ये question आपको दो टाइब से पुछा जा सकता है लेकिन इसका answer एक होगा Ghandi ची believed in the fundamental of the ancient Indian culture वो उसमें believe करते थे He opposed the caste system and believed in non-violence वो violence में believe नहीं करते थे non-violence वो सांती बनारे रखना चाहते थे असांती नहीं He fought for women's rights and equality and help the oppressed and downtown तो इस question का answer यह है अगला question जो है इस chapter का important है What does the heritage of India consist of? भारत की परंपरा किसे बनी है? यह भी important question है तो भारत की परंपरा किसे बनी है? The heritage of India consists of its ancient culture and tradition and its holy books such as the भगवत गीता, महाभारत, रामायड, दवपनिसद, its glorious past and its unity in the diversity तो भारत की परंपरा किसे बनी है? भारत की परंपरा जो है हमारे culture से बनी हुई है इसके books, holy books जो है भगवत गीता, महाभारत, रामायड, उपनिसद यह सम है तो अगला question है, भारती संस्कृती के विशय में अनोखा क्या है? What is a unique about Indian culture? भारती संस्कृती के विशय में अनोखा क्या है? या फिर इस question को यह से पुछा दा सकता है According to A.L. Vassan What is unique about Indian culture? A.L. Vassan की अमसार भारती संस्कृत की विशय में अनोखा क्या है? तो इसका एंसर होगा इंडियन कल्चर is a unique in the respect that through it received, adapted and digest elements of many different cultures the culture tradition of India continued and remained unchanged भारती संस्कृति के विसे में इसलिए बारती संस्कृति इसलिए नोखा है क्योंकि यहां सबसे unique है यहां पर क्या है? सभी प्रकार के धर्म के लोग है यहां पर जो cultures हैं, बहुत से cultures के लोग है और बहुत से लोगों का culture यहां पर जुड़ा हुआ है सभी लोग अपने अपने तरह से, अपने अपने तरीके से किसी भी कार्यों को करते हैं दर्म को नहीं आते हैं और सभी लोग एक साथ रहते हैं एक जुटता के साथ रहते हैं यही भारती कल्चर का अपने आप में एक अनोखा है तो इस वीडियो के यह सब हैं important question PDF आपको टेलिग्राम पे मिल जाएंगे टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन कर लिजिए link आपको description box मिल जाएगा उसके बाद आपको merchant of Venice के सबी questions हैं जो आपको पूछे जाते हैं board exam में वो clear करने वाला हैं अगले वीडियो में आपसे आपको merchant of Venice के questions ही बताया जाएंगे जो board exam में पूछे जाते हैं और अच्छे आंक आपको मिलते हैं उसमें आपको 75 word में आपको लिखना रहता है और 75 word में आपको लिखना रहता है और आपको आठ नंबर दिया जाता है तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाएंगे बारत आइंड वन्ने मातर